हेलो दोस्तों, Drishti IAS के InFocus प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। आपको याद होगा कुछ दिनों पहले हमने एक प्रोग्राम किया था। प्रोग्राम के अंतर्गत हमने एक निजी कंपनी द्वारा एक रॉकेट लॉन्च किए जाने की बात कही थी, जहां पर वह रॉकेट लॉन्च के जरिए कई सारे छोटे सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में भेजा जाना था। उस रॉकेट का नाम Vikram Sarabhai के नाम पर रखा गया था और उस रॉकेट का जो लॉन्च था वह 18 नवंबर को किया गया है। इस रॉकेट के लॉन्च के दौरान Vikram Sarabhai को याद करते हुए बहुत सारी बातें कही गई। तो आज़ादी के बाद जब हम ऐतिहासिक दौर को जाकर के देखते हैं तो वहां पर विज्ञान एवं तकनीक हो, चाहे व्यावसायिक जुड़ाव जैसी कोई बातें हों, वहां पर हमें Vikram Sarabhai का बहुत ज़्यादा योगदान दिखाई देता है। तो आज के इस डिस्कशन पर हम उनके ऊपर बात करेंगे, उनसे जुड़े हुए जो कार्य थे, उनके योगदान थे, उस पर चर्चा करेंगे, ताकि एक महत्वपूर्ण व्यक्तित्व के बारे में हमें जानकारी मिल सके। तो आज का जो डिस्कशन है वह है कौन थे Vikram Sarabhai, जिन्हें याद करते हुए Vikram-S rocket लॉन्च किया गया। खबर है इससे जुड़ी हुई, as mission Prarambh Vikram S rocket soars into space recalling Vikram Sarabhai the father Indian space science. तो इनको भारत के अंतर्गत जो अंतरिक्ष विज्ञान है उसके पिता के रूप में भी याद किया जाता है। तो जब इसका लॉन्च हुआ उस दौरान इन्हें याद किया गया। चर्चा क्यों की गई है इससे जुड़ी जानकारी आपको मिल चुकी है, थोड़ा सा और देख लेंगे। Vikram Sarabhai कौन थे, किस तरह का इनका जीवन वृत्त रहा, इन्होंने क्या-क्या महत्वपूर्ण कार्य किए, किस तरह के योगदान दिए, क्या इनकी उपलब्धियां रहीं, क्या निष्कर्ष हो सकता है और एक प्रश्न जो कि मेंस के स्तर पर लिखने का आप अभ्यास कर सकते हैं। यह विषय अगर जोड़ने की बात आए किस पेपर से संबंधित है, तो पहली बात तो विज्ञान एवं तकनीक के खंड से जो रॉकेट लॉन्च की बात है वह जुड़ जाती है। इसके अलावा अगर आप महत्वपूर्ण व्यक्तित्व पर जाएंगे, महत्वपूर्ण व्यक्तित्व का जो एक सेक्शन है जीएस पेपर 4 यानी एथिक्स वाले पोर्शन में जुड़ जाएगा। इसके अलावा अगर ऐतिहासिक पक्षों को कुछ देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि आधुनिक भारत के इतिहास पर इसको जोड़ करके देखा जा सकता है, खास करके आजादी के बाद वाला सेक्शन। चलिए, तो चर्चा क्यों की गई है इस पर बात कर ली कि हाल ही में एक कंपनी है Skyroot, ठीक, तो Skyroot कंपनी ने Vikram-S नामक उनका एक रॉकेट लॉन्च किया है जिसमें ISRO ने भी मदद की थी। ठीक, इस रॉकेट लॉन्च को सफलतापूर्वक कर दिया गया है और इससे जुड़ा हुआ एक ट्वीट ISRO की तरफ से आया है जहां पर उन्होंने इस संस्थान को बधाई दी है। इस दौरान एक कार्यक्रम शुरू किया गया था इसके लॉन्च को लेकर के ही, Mission Prarambh. तो इसी दौरान ये जो सफलतापूर्वक लॉन्च है इसको कहा गया है कि ये Mission Prarambh जो शुरू किया गया है एक तरह से उसकी सफलता है। यहाँ पर तीन नाम याद रखने हैं, Skyroot, प्रारंभ और Vikram-S, ये तीनों ही Skyroot कंपनी है। इसका रॉकेट है Vikram-S. विक्रम की तीन सीरीज अभी के लिए हमें जानने को मिलती है, विक्रम वन, विक्रम टू और विक्रम थ्री। तो इससे जुड़ी हुई अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो इसका जो सेशन है उसमें विस्तार से बात की गई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जाकर के अगर आप इससे जुड़ी हुई कोई और जानकारी लेना चाहते हैं तो आपको वहां पर मिल जाएगी। अभी हम आज के सेशन पे चर्चा कर रहे हैं Vikram Sarabhai के ऊपर कि उनका जो व्यक्तित्व है, उनका योगदान है किस तरह से रहा। तो विक्रम सीरीज के जो रॉकेट है वहां पर जो नाम है विक्रम, वह डॉक्टर Vikram Sarabhai के नाम पर ही रखा गया है, जिनको भारत में स्पेस प्रोग्राम का पिता कहा जाता है। इस वजह से उनका नाम भी चर्चा में आ गया है। तो Vikram Sarabhai, उनका पूरा नाम विक्रम अंबालाल साराभाई के रूप में उन्हें जाना जाता है। उनका जन्म 12 अगस्त 1919 को गुजरात के अंतर्गत अहमदाबाद में हुआ था और उनकी जो मृत्यु है वह 30 दिसंबर 1971 में केवल बावन वर्ष की आयु में ही हो गई थी। ऐसा कहा जाता है कि उनको कार्डियक अटैक या फिर हृदयघात हुआ था। खैर, उनका जो महत्वपूर्ण योगदान है वह अंतरिक्ष अन्वेषण और परमाणु कार्यक्रमों के अंतर्गत देखा जाता है। इसके अलावा विज्ञान के क्षेत्र में, तकनीक के क्षेत्र में उनका बहुत ज़्यादा योगदान है। तो उनके जीवन वृत्त को हम शुरू से समझते हैं और कुछ महत्वपूर्ण पड़ावों को देखते हुए चलते हैं, क्योंकि किसी का भी जीवन अपने आप में बहुत बड़ा होता है, उसको एक छोटे से सेशन में समा पाना या पिरो पाना इतना आसान नहीं है, लेकिन कुछ हाइलाइट्स हम यहाँ पर देखते हुए चल सकते हैं। तो उनके पिताजी अंबालाल साराभाई और माता सरला देवी जी थी और ये दोनों ही अहमदाबाद के प्रमुख कपड़ा मिल के मालिक थे, उद्योगपति थे। तो उस दौरान पंद्रह वर्ष की उम्र में ही ऐसा बताया जाता है कि Vikram Sarabhai ने दो इंजीनियरों के साथ मिल करके एक ट्रेन के इंजन का वर्किंग मॉडल तैयार कर लिया था और वो काम भी कर रहा था। और आज के समय इस वर्किंग मॉडल को अहमदाबाद में सामुदायिक विज्ञान केंद्र के अंतर्गत रखा गया है। उसके बाद आगे चल करके उन्होंने अहमदाबाद के गुजरात कॉलेज में दाखिला लिया, कुछ समय वहां अध्ययन किया। उसके बाद रविन्द्रनाथ टैगोर जी की सिफारिश से वो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में दाखिला पाते हैं इंग्लैंड में, जहां पर 1940 के आसपास वे प्राकृतिक विज्ञान के अंतर्गत या नेचुरल साइंस में अध्ययन कर रहे होते हैं। लेकिन ये वही समय था जब द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हो रही थी। तो द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से उन्हें भारत वापस आना पड़ता है। जब वे भारत वापस आते हैं तो भारत में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर, उस समय अब कह सकते हैं बेंगलुरु में है, तो आईआईएससी बेंगलुरु में जाकर के शिक्षा हासिल कर रहे होते हैं और वहीं पर डॉक्टर सी वी रमन के अंतर्गत अपना एक शोध करते हैं कॉस्मिक रेज पर, ठीक। और जब वो यहाँ शोध कर रहे होते हैं, यहीं उनकी मुलाकात डॉक्टर भाभा से होती है।
जो कि एक प्रमुख भौतिकी विज्ञानी के रूप में भी जाने जाते हैं। इस दौरान उनको एक बार और मौका मिलता है 1945 के आसपास, जब वे अपनी डॉक्टरेट की पढ़ाई के लिए कैम्ब्रिज वापस चले जाते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में वे एक थीसिस लिखते हैं, cosmic ray investigation in tropical latitudes. ठीक, उसके बाद अहमदाबाद में भी उन्होंने कुछ काम किए होते हैं, जैसे कि वहां पर वे भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला की स्थापना करते हैं। ऐसी बहुत सारी संस्थाएं आपको जानने को मिलेंगी जिससे उनका संबंध है। अच्छा, उनके जीवन से जुड़ी एक और महत्वपूर्ण घटना है जब 1942 में वो विवाह करते हैं भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना मृणालिनी स्वामीनाथन से। तो यही वह दौर था 1942 का जब भारत में भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था। तो उस दौरान उनकी जो बड़ी बहन होती है उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। ऐसा बताया जाता है कि इस दौरान केवल उनके जो ड्राइवर थे वो ही उनकी शादी में शामिल हो सके थे। ठीक है, ठीक। कुछ कार्यों को देखें, कुछ कार्य जैसे कि वैज्ञानिक अनुसंधान, उद्योग, व्यवसाय और विकास के मुद्दे, ये सभी वो क्षेत्र थे जहां पर उनकी रुचि थी। मतलब कि उनका जो रुझान था केवल एक ही डायमेंशन पर नहीं था, केवल एक ही दिशा में वैज्ञानिक की ओर ही नहीं सोच रहे थे, वो एक अच्छे उद्यमी के रूप में भी जाने जाते हैं। व्यवसाय कर रहे थे, व्यवसायों को बढ़ावा दे रहे थे और विकास के मुद्दों में उनकी प्रमुख रुचि थी। ठीक, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में वे Ahmedabad textile industries research association की स्थापना करते हैं। उन्नीस सौ बासठ में अहमदाबाद में ही भारतीय प्रबंधन संस्थान यानी इंडियन मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट की स्थापना करते हैं। उन्नीस सौ बासठ में ही अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए भारतीय राष्ट्रीय समिति की जब स्थापना होती है, जिसको बाद में ISRO नाम दे दिया जाता है, तो वहीं से जुड़े हुए जो कई सारे रिसर्च थे, कई सारे प्रोजेक्ट थे जिसमें वे शामिल थे। तो वे दक्षिण भारत में Thumba equatorial rocket launching station की स्थापना में भी भूमिका निभाते हैं। तो बहुत सारे आपको ऐसे संस्थान दिख जाएंगे जहां पर उनका योगदान था। अच्छा, उन्नीस सौ छियासठ में डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा की अचानक मृत्यु हो जाती है एक प्लेन क्रैश में, जिसके बाद वो भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के भी अध्यक्ष बनाए जाते हैं। अब परमाणु अनुसंधान के क्षेत्र में उनके काम को इन्होंने आगे भी बढ़ाया, जिसके बाद भारत ने परमाणु शक्ति या परमाणु क्षमता को हासिल करने का अपना प्रयास पूरा भी किया। इसके अलावा उन्होंने कई सारे परमाणु ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना और विकास में योगदान दिया। रक्षा उद्देश्यों की बात करें तो उसके लिए भी जो परमाणु तकनीक है उसके स्वदेशी विकास की नींव डाली। उन्होंने कहा कि हम इस तकनीक पर, इस तकनीक को प्राप्त करने के लिए दूसरे देशों पर निर्भर नहीं हो सकते, हमें इसको खुद से ही विकसित करना होगा। तो महत्वपूर्ण योगदान कई सारे रहे, जैसे कि उन्नीस सौ सड़सठ में केरल के थुम्बा से पहला साउंडिंग रॉकेट लॉन्च किया गया, इनके ही सहयोग से किया गया। इसके अलावा भारत का जो परमाणु कार्यक्रम है उसकी कल्पना इन्होंने की। नासा के साथ संवाद किया, भारत की संसद में लोगों को, संसद में बैठे लोगों को इस दिशा की ओर प्रेरित किया, इसके लिए समझाया कि आगे चल कर के अंतरिक्ष और परमाणु क्षेत्र से जुड़ी हुई जो रिसर्च है हमारे लिए कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके अलावा जो इन्होंने नासा से संवाद किया, वहां पर सैटेलाइट निर्देशात्मक टेलीविजन प्रोग्राम एक तरीके से शुरू किया गया गुजरात जिले के अंतर्गत, जहां पर जो किसान हैं, किसानों के लिए दूरदर्शन से जुड़ी हुई जो सुविधाएं हैं उनको शुरू करने के लिए प्रयास यहाँ किए गए, जिसके बाद कृषि दर्शन कार्यक्रम की परिकल्पना की गई, जिसके जरिए जो किसान है वो दूरदर्शन पर बैठ करके कृषि से जुड़ी हुई जानकारियों को ले सकें। तो हम कह सकते हैं कि सामान्य रूप से विज्ञान के और तकनीक के सभी पहलुओं पर उन्होंने अपना योगदान दिया, लेकिन विशेष रूप से अगर देखा जाए तो अंतरिक्ष क्षेत्र और परमाणु ऊर्जा क्षेत्र या परमाणु क्षेत्र उनके वह विशेष क्षेत्र थे जहां पर उन्होंने योगदान दिया। इसके अलावा उन्होंने उपग्रह संचार से शिक्षा को हम सुदूर गांवों तक ले जाएं, इससे जुड़े हुए कार्यक्रमों को शुरू करने की भी बात कही। इस तरह की परिकल्पना रखी कि कैसे हम शिक्षा को दूर दराज के गांवों तक पहुंचा सकते हैं। इसके अलावा प्राकृतिक संसाधनों के लिए रिमोट सेंसिंग आधारित कुछ सैटेलाइट पर बेस्ड उन्होंने एप्लीकेशंस डेवलप करने की बात कही, ताकि हम प्राकृतिक संसाधनों को समझ सकें कि किस क्षेत्र में किस तरह के संसाधन मौजूद हैं। और आज के समय हम इस बात को देखते भी हैं कि हम इस तरह की तकनीकों का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो आज के समय अगर हम इस तरह की तकनीक इस्तेमाल कर पा रहे हैं तो उसके पीछे एक विजन रहा होगा किसी एक व्यक्ति का, जिसके विजन को साकार करते हुए हम यहाँ तक पहुंचे हैं। तो वो उन लोगों में Vikram Sarabhai का नाम आता है। तो इनको लीवर्स ऑफ डेवलपमेंट माना जाता है कि उन्होंने जो विकास के क्षेत्र हैं वहां पर उसको बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास किए और शुरुआती व्यक्तियों में से एक थे जिन्होंने भारत के महत्वपूर्ण कार्यक्रमों में योगदान दिया। तो उपलब्धियों में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि ये थी कि भारत के पूर्व राष्ट्रपति Dr A P J Abdul Kalam ने उन्हें महात्मा गांधी ऑफ साइंस की उपाधि दी थी, यानी कि भारत के अंतर्गत विज्ञान के महात्मा गांधी। इसके अलावा उन्हें 1966 में पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था और 1972 में फिर आगे चल करके मरणोपरांत उनको पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया। ऐसे में आज के समय एक निजी रॉकेट को लॉन्च किया जाना, वो भी भारत के अंतर्गत एक पहला निजी रॉकेट लॉन्च किया जाना, उनके नाम पर उनको दिया गया एक बहुत बड़ा सम्मान है। ऐसे में Vikram-S rocket की सफलता अपने आप में बहुत बड़ी है और उनको दी गई एक श्रद्धांजलि है। चलिए आज के सेशन का सवाल देखें। सवाल कहता है कि भारत के अंतरिक्ष और परमाणु कार्यक्रम की नींव रखने वाले Vikram Sarabhai को याद करते हुए एक निजी रॉकेट Vikram-S लॉन्च किया गया। Vikram Sarabhai की उपलब्धियों पर चर्चा करते हुए उनके योगदान को बताइए। तो आप 250 शब्दों में इस उत्तर को फ्रेम करने का अभ्यास कर सकते हैं। तो उम्मीद है आज के सेशन में आपने कुछ सीखा होगा। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ अन्य महत्वपूर्ण विषयों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपनी तैयारी जारी रखिए। शुक्रिया।